इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं अगर आप parallel space application यूज करते हैं बट आप इसको पहले खोलते हैं तब application को यूज कर पाते हैं इस application के अंदर से जाकर अगर ऐसा हम करने लगें कि भाहर से ही हम shortcut बना लें और इसे बाहर से भाहर से किसी application को खोले हम में parallel space को खोलने की ज़रूरत नहीं पड़े तो वह आप कैसे कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा वीडियो को लाइक कर दीचेगा और चैनल को subscribe भी कर दीचेगा तो इसके लिए आपको सबसे पहले है parallel space के home page पर जाना है और किसी भी application पर आपको hold कर देना है बट आपकी जो application है वो एड होनी चाहिए तो इसे यहां पर आपको जो है hold कर देना है और यहां पर आपको दिख जाएगा create shortcut तो जैसे आप इस पर टिक करते हैं तो यह जो है enable pro to create home to screen पर यहां पर जो है एक आपक create shortcut home screen तो अगर यहां पर अगर आप pro use करते हैं तो तब यह हो जाएगा otherwise नहीं होगा बट यह पहला option था लेकिन अब यहां पर यह चले गया है इस वजह से आप इसको pro खरीदना होगा तब आप यहां पर इसका home screen पर shortcut बना पाएंगे तो यह प्रसेस रहता इसका अगर यहा और चैनल को subscribe कर दिजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए bye and take care